यदि किसी की संगति से आपके विचार बदलने लगें तो मान लीजिए, समझ लीजिए कि वो साधारण इंसान नहीं है। यदि किसी की संगति मात्र से ही आपके विचार बदलने लगें तो मान लीजिए कि वो साधारण इंसान नहीं है। नमस्कार साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार PVR Study में। उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई एकदम बढ़िया नंबर एक की चल रही है। किसी प्रकार का कोई डाउट है तो आप कमेंट जरूर करेंगे। रात के 10 बजे से आप DELED पढ़ते हैं, 9 बजे से Basic maths पढ़ते हैं और इसी क्रम में हम उपस्थित हो चुके हैं। सभी जुड़ जाएं फटाफट, क्लास को एक बार शेयर कर दें दबा के, बच्चे सभी आ जाएं, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। 10 सितंबर तक आपकी क्लास का लेंथ थोड़ा छोटा होगा, उसके बाद फिर लंबी लंबी क्लास होगी, भाग दौड़ वाली है। 10 सितंबर तक सिर्फ थोड़ा छोटी क्लास चलेगी। Live number 11 basic maths आजादी का महोत्सव वाली बैच है, ठीक है। किसी को कोई डाउट है, कोई इंक्वायरी है, नीचे नंबर चल रहे हैं, उन पर व्हाट्सएप मैसेज करें, निवेदन है अपना नाम, क्लास और अपनी इंक्वायरी लिख के भेजें, हम आपको रिप्लाई करेंगे। साथियों एक चीज सुनो ध्यान से, अगर मैं आपको एक नंबर दूं, जैसे मैंने कहा कि 4 का स्क्वायर कितना होगा, तो मेरे मुंह से निकला कि आप पटाख दे बता दोगे, पक्का बता दोगे ना। लेकिन अगर मैंने कहा कि चच्चा 45 का स्क्वायर कितना होगा वो, तो क्या इसको भी बता दोगे? हम्म, इसको भी बता दोगे क्या? नहीं ना, मैं इसको भी बता दूंगा। देखो कैसे, ये 16 होगा, ये कितना होगा जानते हो? पचम पच्चीस का 5 हासिल आया 2 और चार पंचे बीस, बीस दूना चालीस, दो बयालीस का दो हासिल चार, चार चौक सोलह, दो अठारह। सही है क्या? 45 का स्क्वायर, ए गड़बड़ है रे बाबा, ये तो उस दिन मैं ट्रिक क्या बताया था, ऐसे तो नहीं हो रहा है। एक मिनट का है को बेइज्जती भाई। देखो ट्रिक ये थी, ए का स्क्वायर टू ए बी और बी का स्क्वायर। यही ट्रिक थी ना, सबको याद है कि भूल गए भाई, मुझे कुछ कुछ भूल रहा है लग रहा है। यही ट्रिक थी ना। आ, इसको आप करोगे तो कितना आएगा ये, दो हजार पच्चीस समथिंग आएगा लगभग। आओ देखो कैसे भाई, लास्ट वाली गिनती का स्क्वायर करते हैं तो पांच का स्क्वायर पच्चीस हो गया, ठीक है, पच्चीस का पांच हासिल आया दो। अब ये पांच चौक बीस, बीस दूना चालीस, और ये दो जुड़ेगा बयालीस का दो, हासिल कितना आया बयालीस का दो, हासिल आया कितना चार, और चार चौक सोलह, चार बीस। हाँ ये सही तो है, सही तो है, ट्रिक काम कर रही है, बस मेरा बुद्धि थोड़ा सा गड़बड़ जा रहा था, मैंने उसको अठारह कर दिया था, चार चौक सोलह दो अठारह कर दिया था, उसमें हासिल चार आया था। सभी कर लोगे ना? तो अब इसी में एक सेकंड में मुझे बताओ कि 78 का स्क्वायर कितना होगा। ये ट्रिक बताया हूं आपको, रट जाना चाहिए 99 तक, दो सेकंड से ज्यादा नहीं लगना चाहिए। जल्दी करो। देखो बाबू, जिनका कोई इंक्वायरी है, नीचे नंबर दिया गया भैया मेरे साथी, आप उस पर संपर्क करिए, जो भी आप कहना चाहते हो नंबर पे संपर्क करिए। पढ़ाने दीजिए, बहुत कम टाइम है, मुझे दस ही मिनट का टाइम मिला है, पंद्रह मिनट का बस। तो हमारी कोशिश है ये ट्रिक फाइनल हो जाए। आइए, इसका आंसर कोई दिया? आकाशदीप, बहुत अच्छे, वेरी गुड। देखो मैं थोड़ा सा क्लियर कर देता हूं, बहुत ही आसान है, बहुत सिंपल है ये। देखो बहुत सिंपल है ये। आपको क्या करना है, लास्ट वाली डिजिट का स्क्वायर करना है। आठ का स्क्वायर करोगे सिक्सटी फोर आएगा, इसका फोर यहां लिखोगे, ये सिक्स कैरी हो जाएगा, इसका डबल करो, दोनों गुणा करो, आठ सत्ते छप्पन, और ये हासिल जोड़ दो इसमें, बासठ ना, बासठ का दो यहां लिखो, ये पांच कैरी, छह कैरी हो गया, दस सत्ता उनचास, एक पचास, पांच पचपन। फिर गलत हुआ क्या? सात सत्ता उनचास, एक पचास, पांच पचपन, सही तो जा रहा है यार, देखो करके देखो, गड़बड़ जा रहा है क्या? ये ट्रिक काम कर रही कि नहीं कर रही है बताओ। कितना लिखा? सेवेंटी एट गुणा सेवेंटी एट। काहे को यार ये ऐसा काहे को हो रहा है? एक मिनट देखो, फिर मुझे लग रहा है गड़बड़ जा रहा है क्या, मतलब आज कुछ मुझे डिस्टर्ब लग रहा है अंदर से, क्योंकि ट्रिक तो सही है, ट्रिक तो सही है, छह हजार आना चाहिए समथिंग, छह हजार चौरासी आना चाहिए यार। दो मैंने किया, दोनों ऐसे जा रहा है काहे? मतलब मैं जब तक ट्रिक लिखूंगा नहीं तब तक नहीं आएगा क्या? ये का स्क्वायर टू ए बी, जल्दी के चक्कर में गड़बड़ हो रहा है। और बी का स्क्वायर, देखो लास्ट वाली गिनती का स्क्वायर करना है भाई, क्या करना है? लास्ट वाले नंबर का स्क्वायर करना है। आठ का स्क्वायर करो, एट एट जा कितना होता है? सिक्सटी फोर होता है कि नहीं, पहले ये बताओ। सिक्सटी फोर होता है ना, तो सिक्सटी फोर का फोर यहां लिखोगे, ये सिक्स आपका हासिल हो जाएगा कैरी। अब इसको गुणा करो, आठ सते छप्पन, छप्पन चार साठ दुई बासठ का दुई, ठीक है। लेकिन एक चीज देखो पहले, इसमें काम नहीं कर रहा है क्या ये ट्रिक? एक मिनट भैया, एक मिनट, देखो आज मेरा दिमाग सच्ची में नहीं काम कर रहा, ज्यादा देर मैं नहीं पढ़ाऊंगा, पढ़ाऊंगा लेकिन ज्यादा देर नहीं। सुनो क्या करते हैं, दोनों गिनती का गुणा करो तो सात अठे छप्पन, छप्पन का दो में गुणा करो, छप्पन का दो में गुणा करो तो दो छंग बारह, हाफिल एक, दो पंचे दस, एक ग्यारह, ये तो सही है ना, एक सौ बारह। ये तो अभी सिर्फ मैंने मल्टीपल किया, अभी इसकी क-, छह कैरी इसमें जोड़ो तो अठारह का आठ, अब ये यहां आठ रहेगा, ठीक है। हासिल कितना आया, ग्यारह आया है। अब सात सता उनचास में ग्यारह जोड़ो, उनचास में ग्यारह, उनचास दस, उनसठ एक साठ, तो ये छह हजार चौरासी होगा। आज बहुत कुछ मुझे लग रहा है काफी डिस्टर्ब लग रहा है, है ना। ज्यादा देर पढ़ाना आज खतरे से खाली नहीं है, क्योंकि इतना छोटा छोटा कैलकुलेशन अगर गलत हो रहा है तो कुछ ज्यादा गड़बड़ लग रहा है, बेइज्जती अलग से हो रही है। लोग कह रहे हैं देखो ट्रिक ट्रिक चिल्ला रहा है लेकिन गलत हो जा रहा है। तो सभी कर लोगे ना आप फटाफट? मोहित सिंह कर लोगे सभी ना? हाँ तो चलो आगे देखो अगला, फिफ्टी सेवन का स्क्वायर कितना आएगा, कितना आएगा फिफ्टी सेवन का स्क्वायर बोलो कितना आएगा? फालतू कमेंट वालों को ब्लॉक करिए, जो बार बार कॉपी पेस्ट कर रहे हैं उन्हें ब्लॉक करिए। उनका उद्देश्य सिर्फ डिस्टर्ब करना है क्लास में बस, उनका पढ़ना नहीं है बिल्कुल। उनका उद्देश्य है कि इन्हें डिस्टर्ब करो बस। आदित्य पाल, कल्पना निषाद, नहीं हो रहा है तो नंबर दिया गया नीचे, उस पर संपर्क करिए ना, काहे को परेशान है। यही सारी मुसीबत बता देना है क्या, सब कुछ यही बता देना है क्या? फिफ्टी सेवन का स्क्वायर कितना होगा? देखो सात लास्ट वाले का स्क्वायर करोगे भाई, ये ट्रिक होती है, लिख देता हूं अब मैं, वैसे नहीं बताऊंगा।
लास्ट वाले डिजिट का स्क्वायर करोगे, देखो यहाँ पर मेरे भाई ये ऐसा है, जो नए नए जुड़े सुन ले। यहाँ पर ए का मतलब पांच है और बी का मतलब सात है, ये ऐसा करते हैं, ठीक है, इसी में मान रखते हैं, ठीक है। तो लास्ट वाले डिजिट का स्क्वायर करोगे पहले, सात का स्क्वायर करोगे तो फोर्टी नाइन आएगा, फोर्टी नाइन का नौ यहां लिखोगे, ये चार कैरी हो जाएगा आपका। अब इसका गुणा करो, पांच सते पैंतीस, पैंतीस का देखो फिर ये दोनों गुणा करने के बाद डबल करते हैं ना, सत्तर हो जाएगा, सत्तर और चार चौहत्तर का चार, क्यों सही जा रहा है कि नहीं? ठीक है, हासिल आया कितना, सेवन और पचम पच्चीस, पच्चीस और सात बत्तीस, बत्तीस उनचास आया ना, समझ में आया? किसी को कोई डाउट नहीं ना? तो मेरे भाई ये ट्रिक मैं आपको पढ़ा चुका हूं, मैं ये ट्रिक आपको पढ़ा चुका हूं, आप सभी को आना चाहिए। जैसे पांच का स्क्वायर पच्चीस होता है, वैसे आपको अड़तालीस का स्क्वायर, अड़तीस का स्क्वायर, छियालीस का स्क्वायर, इक्यावन का स्क्वायर, बहत्तर का स्क्वायर, ये सब रटा रहना चाहिए। कर लोगे सभी ना? बोलो कितने देर में कर पाओगे इसको? देखो 99 का स्क्वायर, 87 का स्क्वायर, मैं इसको करता हूं टाइम, देखो कितना देर में होता है, देखो फटाफट। सात सत्ता उनचास का नौ हासिल आया कितना, चार, आठ सत्ते छप्पन, छप्पन दूना एक सौ बारह, एक सौ बारह और चार सोलह, हासिल ग्यारह, आठ अठाई चौसठ, दस चौहत्तर एक पचहत्तर। सही है क्या ये? सही है क्या? सौम्या चतुर्वेदी करके देखो एक बार सभी फटाफट, आ, जल्दी से करो, फट से करो भाई। चलो कितना है, 87, मोबाइल में करके देख लेता हूँ, पचहत्तर उनहत्तर, सही तो है, सही है ना? ठीक है, डन। तो आपको बहुत बहुत थैंक यू। 10 सितंबर के बाद हम आपको एक एक घंटे पढ़ाएंगे, तब तक आप लोग क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए मेरे भाई। रात 10 बजे से फिर से लाइव होगी। अभी PVR study एप्लीकेशन के अंदर मैं ऑफर के तहत जो ये क्लास लॉन्च किया था उसमें बहुत सारे बच्चे ज्वाइन किए हैं, उनकी क्लास मुझे चलानी है, तो मैं इसलिए इस क्लास को थोड़ा छोटी रख रहा हूँ।
अगर आप भी सिर्फ एक महीने में पूरा बेसिक सीखना चाहते हैं, ओनली वन मंथ में, तो आप मात्र 299 में PVR study ऐप में सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और फिर आप डेली तीन तीन घंटे पढ़ के एक महीने में पूरा मैथ सीख सकते हैं, सिर्फ एक महीने में। इस नंबर पर फोन पे, गूगल पे, व्हाट्सएप पे, जियो पे, यूपीआई, भीम, कुछ भी करके आप पेमेंट भेज सकते हैं, व्हाट्सएप पे स्क्रीनशॉट दे सकते हैं। दूसरा तरीका है PVR study ऐप में जाएं, वहां पर प्रोमो कोड कैपिटल में PVR study का प्रयोग करिएगा, S T U D Y, आपको वहां पे पूरा फुल डिस्काउंट मिल जाएगा। ठीक है, 50% डिस्काउंट मिल जाएगा। PVR study ये प्रोमो कोड एप्लीकेशन में यूज करके आप ऐप में भी पे कर सकते हो। ठीक है।